मित्रों राधे राधे, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आपका कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2021 में आषाढ़ मास की गुप्त नवरात्रि कब है और कब से शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है और घट स्थापना कब किया जाएगा और साथ ही साथ दुर्गा अष्टमी और दुर्गा नवमी कब मनाई जाएगी, ये सभी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन ये सब जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। गुप्त नवरात्रि में माता दुर्गा के दस रूपों की पूजा की जाती है। गुप्त नवरात्रि में माता दुर्गा की पूजा गुप्त रूप से की जाती है। इस पूजा को केवल साधु महात्मा या फिर तांत्रिक लोग अपनी तांत्रिक विद्या को सिद्ध करने के लिए करते हैं। माघ मास और आषाढ़ मास में पड़ने वाली गुप्त नवरात्रि तंत्र विद्या में विश्वास रखने वाले तांत्रिकों के लिए खास मानी जाती है। गुप्त नवरात्रि के नौ दिनों तक साधक माँ दुर्गा की कठिन भक्ति और तपस्या करते हैं। मान्यता है कि इस भक्ति और सेवा से माँ प्रसन्न होकर साधकों को अतुल्य शक्ति देती हैं और साथ ही उनके सभी मनोरथ सिद्ध करती हैं। मित्रों, हिंदू धर्म में चार प्रकार की नवरात्रि का उल्लेख किया गया है, जो शरद नवरात्रि, चैत्र नवरात्रि, माघ नवरात्रि और आषाढ़ नवरात्रि कहलाती है। लेकिन मुख्य रूप से दो नवरात्रि मनाई जाती है, एक शरद नवरात्रि, दूसरा चैत्र नवरात्रि, और बची हुई दो नवरात्रि गुप्त नवरात्रि कहलाती है, जो कि माघ नवरात्रि और आषाढ़ नवरात्रि कहलाती है। गुप्त नवरात्रि की पूजा अन्य नवरात्र की तरह ही किया जाता है। नौ दिनों तक व्रत का संकल्प लेते हुए नवरात्र के पहले दिन घट स्थापना करते हैं। प्रतिदिन सुबह शाम माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। फिर अष्टमी नवमी के दिन कन्याओं के पूजन के साथ व्रत का उद्यापन किया जाता है। वहीं तंत्र साधना वाले साधक इन नौ दिनों में माता के नौ रूप की वजह दस महाविद्याओं का साधना करते हैं। मित्रों, वर्ष 2021 में आषाढ़ गुप्त नवरात्रि कब है और आषाढ़ गुप्त नवरात्रि कब से शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है, ये सभी जानकारी स्क्रीन पर दे रहा हूँ, यहाँ से अच्छे से देख लेना।